रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। कोई भी बड़ा काम ना एक दिन में नहीं होता है, लेकिन निरंतर लगातार कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर हो जाता है। जैसे कि आपकी ये कोशिश की बैच, ये टाइम आप देख रहे हो, ये चल रही है अभी। ये सिर्फ और सिर्फ सीरियस सीखने वालों के लिए है, जिनको रियल में ganit सीखना है और लाइफ में कुछ करना है। कोई डाउट होगा कमेंट करेंगे, उसका समाधान रिप्लाई मैं खुद करता हूं। और जिनको ये करना है कि नहीं भैया लाइव चलेगी तो हम बातचीत करेंगे, मजा आएगा, बिल्कुल मस्ती वाली, तो वो चीज़ यहाँ नहीं होता, मस्ती सस्ती नहीं इतनी। चलो आज क्या पढ़ेंगे? आज पढ़ना है स्पेशली नंबर के बारे में। जैसे अगर हम बात करें कि अंक क्या है, संख्या क्या है, फिर संख्या के प्रकार कितने होते हैं, इनकी फैमिली कितनी बड़ी है, और फिर उनमें इनकी क्या कैसे कंडीशन है, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। जैसे संख्या कितने प्रकार की होती है, संख्या में मुख्य रूप से अगर बात करें तो रेशनल और इरेशनल, ये तो आपने सुना होगा। इसके ऊपर इनके दादा भी होते हैं जिनको बोलते हैं रियल और इमेजिनरी नंबर, यानी वास्तविक और काल्पनिक संख्या। तो इनकी फैमिली शुरू तब होती है जब इनके परदादा का जन्म होता है, ये दादा परदादा यानी अंक, अंक से ही सब कुछ शुरू होता है। आप ये बताओ, कोई भी लेटर आपको कुछ भी लिखना है विदाउट अंक के आप कैसे लिखोगे? आपको अपना मोबाइल नंबर बताना है, आप बिना अंक के कैसे बताओगे, है ना? तो मोबाइल नंबर भी बताना है तो क्या होता है, अंक की जरूरत पड़ती है। तो यानी सबसे पहले अगर हम ganit के बारे में सोचें तो हमें ये अंक आने चाहिए, डिजिट, है ना। आइए बात करते हैं अंक क्या होता है। इनकी परिभाषा कहीं जन्म में पूछी नहीं जाती है, लेकिन आपको आना चाहिए। ऐसे चिन्ह या सिंबल जो संख्याओं को लिखने के काम आते हैं, है ना, या फिर ऐसे आप जान लो बस कुल मिला के, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं, अंक कहलाते हैं। ये मेन काम की चीज़ है कि दशमलव संख्या पद्धति में कुल दस अंक होते हैं, जीरो से लेकर के पाँच और चार, ये नाइन, नौ तक, ठीक है। इसके अलावा द्विआधारी संख्या पद्धति जिसको बाइनरी नंबर सिस्टम बोलते हैं प्यारे, इसमें दो अंक होते हैं, सिर्फ दो अंक होते हैं, जीरो और वन। इसके बारे में अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, सिर्फ जान लो बस, ठीक है। अगला आता है कि संख्या किसे कहते हैं। अक्सर आप लोगों के जेहन में कभी ना कभी ये सवाल आना चाहिए कि संख्या क्या होती है। दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं, ठीक है। कोई भी अगर कहीं भी सिंबल जो है ये ऐसे दिए गए, मान लो सेवन, तो ये अंक है, ये संख्या नहीं है। अगर कहीं ऐसे लिखा है ये क्या अंक है, संख्या नहीं है। आप कहोगे हम तो बोलते हैं चार एक संख्या है, बोलने को लोग स्टेशन को टेशन भी बोलते हैं, है ना, और स्कूल को स्कूल बोलते हैं, और मतलब ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो आपने सुना होगा, वास्तव में होता कुछ और है, लोग उसको बोलते कुछ और हैं, है ना। तो वो बोलने वाली बात अलग है, बोलने वाले पे मत जाओ, हम लोग इंडियन वासी हैं भैया, यहाँ बहुत कुछ बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो ये हो गया।
मेन जो काम की चीज़ है उस पर आगे बढ़ते हैं। ये भी काम का था लेकिन कहीं पूछा नहीं जाता है। अब संख्या ये कितने प्रकार की होती है, तो इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, मेरा ध्यान से देखना भैया इधर साइड में जो मैं दिखा रहा हूँ उसको। सबसे पहले अगर हम बात करें नंबर की, यहाँ पे देखना बच्चा पार्टी, यहाँ पे सबसे पहले होती संख्या, नंबर जिन्हें बोलते हैं इंग्लिश में क्या बोलते हैं नंबर। इनके जो मुख्यतः दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका रियल नंबर। मेरी बातें ध्यान से सुनना भी और समझना भी, तभी लिख पाओगे। अगर सिर्फ देखोगे सुनोगे नहीं तब वो नहीं समझ पाओगे, ठीक है। और एक होता है बच्चा आपका इमेजिनरी नंबर। क्या होता है? इमेजिनरी नंबर, जिन्हें बोलते हैं काल्पनिक संख्या, ठीक है। अब जो आप पढ़ेंगे मुख्यतः वो इनके बारे में पढ़ेंगे, रियल नंबर। रियल नंबर की ही पूरी ganit है, पूरी कहानी जो कुछ आप पढ़ते हो इस दुनिया में मौजूद कोई भी संख्याएं, अगर हम उनमें से सम्मिश्र संख्याओं को निकाल दें, हाँ, सम्मिश्र संख्याएं कहने का मतलब जिनमें रियल और इमेजिनरी नंबर जुड़े होते हैं, या फिर ऐसे आप कह दो कि ऐसी संख्याएं जो इमेजिनरी नंबर नहीं होती वो क्या कहलाती हैं, रियल नंबर कहलाती हैं। आप कहोगे फिर ये काल्पनिक संख्याएं क्या हैं, ये कौन सी बीमारी है? भैया इनका जो फॉर्मेट होता है ए प्लस आई बी के रूप का होता है। इनकी संख्या तुम्हें जल्दी दिखेगा नहीं कहीं, ठीक है। जैसे अगर हम इनकी बात करें तो ये मान लीजिए कहीं ऐसे लिखा है चार प्लस ये तीन आई ऐसे, ये क्या है काल्पनिक संख्या। ये तुम्हें कहाँ दिखेगा? कहीं नहीं दिखेगा। यहाँ पर थोड़ा सा समझ लो, मैं इसको ज़्यादा नहीं बताने वाला हूँ फिलहाल आज। यहाँ आई का मतलब होता है अंडर रूट माइनस वन, आई का मान ये होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, अगर ये माइनस फोर लिखा है ऐसे अंडर रूट के अंदर, तो इसको लिखते हैं बच्चा माइनस वन, क्या लिखते हैं, minus one into under root दो, सॉरी दो नहीं मतलब चार, क्योंकि चार को अलग अलग तोड़ देते हैं, जैसे माइनस में था ना ये, समझ रहे हो कि नहीं। माइनस चार को हम माइनस वन इंटू फोर लिख सकते हैं ना, वैसे तोड़ दिया। अब इसका पूरा मान आई हो जाता है और ये क्या हो जाता है दो, यानी फाइनल में टू आई हो जाता है। कौन सा, ये वैल्यू आपकी टू आई हो जाती है। अभी मैं इसको पढ़ा नहीं रहा हूँ, मोटा मोटा मैंने बता दिया। मेरा ये कहने का मतलब है <clears throat> कि आपको कहीं भी इन नंबर के दर्शन नहीं होंगे। कोई भी आप क्वेश्चन हल करोगे, अधिकतर केस में आपको 99.9% उम्मीद है कि ये सारे नंबर कहीं नहीं मिलेंगे। तो मैं ये कह सकता हूँ पूरा पूरा दावे के साथ कि कोई भी कैलकुलेशन हम करते हैं, कोई भी क्वेश्चन हम हल करते हैं या कोई भी क्वेश्चन हम हल करते हैं, तो जो हमें आंसर मिलता है वो सभी क्या होती हैं, रियल नंबर कहलाती हैं, ठीक है, वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। कुछ भी, चाहे कोई माइनस में संख्या है, चाहे कोई भिन्न में है, हाँ, चाहे कोई कैसे भी है, किसी भी रूप में है, सभी क्या कहलाती हैं आपकी, रियल नंबर कहलाती हैं। ठीक है बच्चा, सभी समझ रहे हो ना मेरी बात? तो हम इन्हीं सब के बारे में विस्तार से पढ़ने वाले हैं, स्टेप बाय स्टेप। बस आप हमारे साथ बने रहना। जिनको वास्तव में सीखना है, ये क्लास सिर्फ उनके लिए है, याद रखना, पूरा देखना क्लास को। अगर आप रियल में सीखना चाहते हो, लाइफ में कुछ करना चाहते हो, बाकी ऐसे धोखे से आ गए हो तो फिर बात ही अलग है। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल कमेंट करके बताओ, दिल से सीखना चाहते हो ना, पक्का? चलो ठीक है। आज का सवाल, पहले आज का सवाल फिर बाद में बात करेंगे, नहीं भूल जाता है। इनाम वाला सवाल है ये, जैसा कि पहले भी आपको पता होगा, सीरीज में जुड़े हो तो ना। मुझे ये बताओ बच्चा पार्टी, काल्पनिक संख्याओं में, काल्पनिक यानी इमेजिनरी नंबर में आई का मान क्या होता है भैया? आई का मान क्या होता है बताओ बताओ बताओ। थोड़ा दिमाग लगाओ, थोड़ा बुद्धि लगाओ। अंडर रूट वन होता है, अंडर रूट माइनस वन होता है, तीन होता है, जीरो होता है। अभी बताया था जस्ट। ये सिर्फ आपको कमेंट करना है, ये लाइव स्ट्रीमिंग या प्रीमियर क्लास के बाद में। ओके डन, चलें आइए। बहुत चीज़ें पढ़नी है, हो सकता है कुछ चीज़ें इस क्लास में नहीं हो पाएंगी तो अगली क्लास में होंगी, कोई दिक्कत नहीं, हमारे साथ बने रहना, देखते रहना और सीखते रहना। चलिए, संसार में मौजूद सभी संख्याएं, सभी संख्याएं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, रियल नंबर कहलाती हैं, बट इसमें आपको कॉम्प्लेक्स नंबर को अपवाद मानना है, कॉम्प्लेक्स नंबर को अवॉइड कर देना है। ठीक है, ये क्या है? एक्सक्लूसिव है, ऐसे बोलते हैं ना। ओके, जिनको हिंदी में बोलते हैं सम्मिश्र संख्याएं। क्या? सम्मिश्र संख्याएं, और इंग्लिश में कॉम्प्लेक्स नंबर। इंग्लिश आसान है। फॉर एग्जाम्पल ये सभी क्या है? आपकी रियल नंबर है। आएगा समझ में, आएगा, कोई दिक्कत नहीं। काल्पनिक संख्याओं में इसका मान तो आप बता ही लिए हो। चल भैया आगे। अब काल्पनिक संख्याएं आखिर वास्तव में होती क्या हैं, इनके बारे में थोड़ा बहुत तो जान ही लेना चाहिए हमें, है ना बच्चा पार्टी? सभी को समझ में आ रहा है ना? मस्त, एक बार जोरदार सेशन को लाइक कर दें और इस क्लास को शेयर नहीं किया तो शेयर कर देना, और चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आप टोटल फ्री पढ़ पाओ। इस सीरीज का नाम है maths का दर्द की दवा। बिल्कुल दवा वाला काम करेगी, लेकिन दवा भी थोड़ा टाइम लेती है असर करने में, तो ये भी टाइम लेगी, जब तक पूरी सीरीज नहीं देखोगे तब तक असर थोड़ा कम करेगी। चलो, imaginary number are defined as the square root of negative number, जो अभी मैंने आपको बताया वही। ये सभी क्या हैं? आपकी इमेजिनरी नंबर यानी काल्पनिक संख्याएं हैं, और इनका मैंने एग्जाम्पल विस्तार से यहाँ पे समझाया है जो अभी दिखाया था। जैसे फोर है तो इसको मैंने तोड़ के ऐसे ऐसे कर दिया, तुम्हें ना समझ में आया हो तो इसको देख लो, फिर इसमें तो आपको ज़्यादा दिमाग में आ जाएगा। जरा देखो भैया, जैसे अंडर रूट माइनस तीन है, देखो जरा देखो, चाहे पूरा देखो चाहे थोड़ा देखो, उससे मतलब नहीं है। अगर माइनस का पाँच लिखा है कहीं तो बच्चा हम ही बताओ, इनको वन और पाँच लिख दूँ तो क्या बुराई है? बात तो एक ही हुई ना। तो वैसे हम इसको ऐसा लिख सकता हूँ, अगर आपने करड़ी पढ़ा होगा तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि कोई नंबर अगर करड़ी में है तो उसको हम करड़ी के रूप में तोड़ सकते हैं। जानते हो कि नहीं? नहीं जानते हो तो तुम्हें जना देता हूँ। देखो इधर, नहीं पढ़े हो तो यही तो बीमारी है। अगर ये एफ ए लिखा है बच्चा, एफ ए छः, तो इस छः को अगर मैं एफ ए लिख दूँ अंडर रूट दो गुणा अंडर रूट तीन, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। इनको हम दो भाग में तोड़ के लिख सकते हैं। वैसे जैसे हम छः को दो गुणा तीन लिख दें तब कुछ गलत नहीं, वैसे ही बात पक्की ना, क्लियर। देखो क्लास हो सकता है थोड़ी बड़ी हो जाए, हमारी कोशिश होगी कि बड़ी ना जाए, क्योंकि सीरीज हमारी दस ही मिनट की है ये, तो उतने देर में आप बहुत कुछ सीख जाओ। चलो इनको मैंने ऐसा कर दिया। अब इसमें क्या है बच्चा, आई जो है इतने का मान क्या होता है, आई होता है काल्पनिक संख्या में, तो इसकी जगह पे आई हो जाएगा इंटू अंडर रूट तीन, है ना, समझ रहे हो कि नहीं। इसे आप ऐसे लिख सकते हो। एक दूसरी चीज़ इसमें थोड़ा सा आपको फसावला वाला हो गया। फसावला वाला क्या हो गया, आ, एक चीज़ यहाँ समझना, जैसे कोई संख्या जो पूर्ण वर्ग होती है, जैसे मान लो सोलह है ना, तो इनको क्या है, हम ऐसा कर सकता हूँ ऐसा, यहाँ पर इनका मान पूरा का पूरा आई हो जाता है और इनका मान हो जाता है चार, तो इस तरीके से ये फोर आई हो जाता है। यहाँ आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा, है ना। तो यहाँ पे तो निकलेगा ही नहीं, लेकिन हम उस मान को ऐसे अलग से दिखा देते हैं, या फिर इसको हम ऐसे भी कर दें तो मुझे लगता है इसमें कोई बुराई नहीं है ऐसे ना, लेकिन रूट के बाहर रहेगा, अंदर नहीं रहेगा। बात समझ में आया ना। तो काल्पनिक संख्याओं के बारे में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपने थोड़ा बहुत समझ लिया, क्योंकि जीरो लेवल वाली मैथ पढ़ रहे हो तो इसमें इसका कोई बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, ठीक है। आगे है बच्चा आपका काल्पनिक नंबर के बाद में है कॉम्प्लेक्स नंबर। जैसे आपने पर भाज्य अभाज्य पढ़ा होगा, नहीं अभी पढ़ोगे आगे, तो उसमें सह अभाज्य होती है, वैसे ये भी होती है आपकी। ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो है वास्तविक और काल्पनिक संख्याओं को जोड़ करके बनती है, मिक्स करके, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म इनका क्या होता है, ए प्लस आई बी, ये क्या होता है, इनका स्टैंडर्ड रूप होता है। जैसे द्विघात समीकरण का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है A X square plus B X plus C, वैसे ये भी होता है, ठीक है। जहां आई को आयोटा कहा जाता है, ये काल्पनिक भाग को दर्शाता है, इमेजिनरी नंबर को ये रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इनको थोड़ा सा एक बार देख लो नज़र से, प्यार से। ये नंबर्स को डिवाइड करता है, उसके बाद इनके बारे में हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, क्योंकि ये क्लास बहुत लंबी हो जा रही है। और आप लोग अगर इस क्लास को बहुत बड़ी देखना चाहते हो तो कमेंट करके मुझे बताना कि हमें एक घंटा देखना, दो घंटे देखना, कितना देर, तो हम इसको बड़ी बड़ी भी चला देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप लोग खूब दबा के लाइक शेयर करो, तब मज़ा आती है यार, ऐसे मज़ा नहीं आती। इसके आगे हम आपको पढ़ाएंगे, क्या पढ़ाएंगे पता है, परिमेय अपरिमेय संख्या पढ़ाएंगे, क्योंकि आज आपने इनके बारे में पढ़ा, रियल नंबर पढ़ा और कॉम्प्लेक्स नंबर और इमेजिनरी नंबर, यानी अभी आप पहले स्टेप पे हो, एकदम ऊपर वाले पे। अभी यहाँ से हम आपको लेके आएंगे रे, रियल नंबर के बाद में रेशनल और इरेशनल नंबर पे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। और चाहे लाइव चले या रिकॉर्डिंग, अगर आप दिल से पढ़ोगे तो प्यारे साथी मैं आपके लिए बिल्कुल जी जान से खड़ा हूँ। और आप देखो एक बजकर पैंतालीस मिनट हो रहा है रात के, मैंने एक क्लास इसलिए रिकॉर्ड कर दिया क्योंकि अक्सर दो दिन से होता है कि जब मैं तीन बजे या दो बजे सोता हूँ तो मैं दो घंटे में उठ नहीं पाता हूँ, क्योंकि पाँच बजे क्लास होती है।
और दिन भर भी सोने का टाइम नहीं होता है। तो एक डेढ़ घंटा, दो घंटा सो करके किसी भी तरीके, चाहे मेरे आँख कान में लाके ना हाथी चिल्लवा मैं जग में नहीं करता हूँ। अलार्म लगाता हूँ तीन मोबाइल में, दोनों कान की तरफ भी रहती है, एक बगल में भी रहती है, लेकिन फिर भी नहीं पता चलता है। क्यों पता नहीं क्या, आप ही सोच सकते हो, ठीक है। तो इसलिए मैंने रिकॉर्ड कर दिया कि मुझे हो सकता है आज भी ना उठूँ अगर मैं, तो फिर आपकी क्लास मिस हो जाएगी, ठीक है। धन्यवाद। क्लास को लाइक शेयर करना, और अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं रातों रात जाग करके, तो आप भी थोड़ा सा समझो इसे।